क्लास नंबर 4 आपकी आज और क्या है एनपियो मैंने फिसले क्लास में यह कोईशन करना स्टार्ट किया था इल्वेस्टरिशन नमर 35 लेकिन मैं पूरा कर नहीं पाया था क्योंकि मैं चला गया था किसी और डिरेक्शन में और मैंने काफी सारे थेोरिटिकल बात आपसे की थी मुझे याद है कि आपको यह सब बाते याद होगी याद कीजिए आज हम absolutely कोई रोक नहीं सकता मुझे आज हम कोईशन स्टार्ट करके रहेंगे लिए स्टार्ट कीजिए इल्वेस्टरिशन नमर 35 और मैंने क्या कहा था आपको given क्या रहेगा given रहेगा आपको receipts and payments account और क्या रहेगा आपको adjustments आपको बनाने क्या पढ़ेंगे यह एक टाइप का सवाल है बनाने पढ़ेंगे आपको income and expenditure account and क्या बनाने पढ़ेंगे balance sheet यह type 1 था problem का सबसे important यह होता है इस type पे अगर आप महिनत कर लोगे न तो remaining types अपने आप असान हो जाते हैं देखोने इसमें 35 तक question दे रहेखा तो समझो कितना important रही है देखे 35th question है हमारे पास अभी आपको यह सवाल दिखाने के लिए नहीं है लेकि next class से शाहिद हम आपको सवाल दिखा पाएं देखे सवाल कि आप पास book होना चाहिए किसका J.R. Monga का latest edition होना चाहिए बतो क्या edition यार 34th है ना 34th edition होना चाहिए क्योंकि syllabus में कुछ add भी हुआ है ठीक है ना इसलिए आपको पास अग्दम latest edition होना चाहिए 35th question क्या कहता है from the following receipts and payment account young friends mandal janakpuri for the year ended 31st December 2016 and the adjustment given below prepare income and expenditure account for the year ending 31st December 2016 and the balance sheet as on 31st December 2016 देखो ना income and expenditure बोल रहा है और क्या बोल रहा है balance sheet बनाने के लिए क्या रहा है receipts and payment account को बड़े आराम से पढ़िए आप दो तिन सवाल आपको ध्यान से समझने पढ़ेंगे और एक सवाल तो मुझे बहुत ही तसलिए से कराना पढ़ेगा दो सवाल तीन सवाल तक मैं बहुत अराम से करा हूँगा remaining सारे questions आपके क्या होंगे होंगे फिर हमसे आप प्रॉलम पोच सकते हैं देखिए receipts and payment account के एक एक items को आप ढ़ंग से पढ़िए पहले मैं receipts side में देखता हूँ balance as on 1-1-2016 क्या ची यह है cash in hand या cash at bank in the beginning है न बता सकते हो कहां जाता है cash in hand cash at bank in the beginning balance sheet opening balance sheet में बहुत सही बात donations कहां जाए रहा sir donations जा सकता है specific donation लिखा नहीं है हो सकता है adjustment में लिखा हो अभी हमको decision ने ले सकते है donations के बारे में donations के लिए decision लेने से पहले मुझे पूरा सवाल पढ़ना पढ़ेगा donation देखता हूँ क्या adjustment में entrance fee adjustment पढ़ना पढ़ेगा subscription locker rent income from annual program sale of furniture देखते हूँ न मैंने का अगर final accounts आपको आता है तो यह chapter भी आपको आता है taxes expenditure rent expenditure stationery wages यह दोनों expenditure है billiard table यह भी expenditure है ना नहीं है billiard table काफी costly होता है यह asset होता है fix asset है electrical fittings यह भी expenditure है उसके बाद क्या आपका इन्वेस्टमेंट्स कितना है बारह हजार है इन्वेस्टमेंट्स आपको बारह हजार यह top course asset है repair के आपका expenditure annual program expense expenditure match expense expenditure हाँ annual program expenditure क्या होता है तुमारे schools में या colleges में कही annual program होता है उसके लिए कुछ खर्चा करना पड़ता है तो यह expenditure है annual program expenditure match expense match कराने के लिए यह भी expenditure है bank balance यह क्या है asset है cash asset है इतनी छोटी छोटी बात आपको बता रहा हूँ थोड़ा तुम्हेर हो जाओ और हलकास बस देखना वो projector बले switch मना जाए touch ना करना ठीक है यह बात होगी बच्चो तो उसके बाद देखें next point सब कहानी depend किस पर करता है adjustments भे बड़े अराम से adjustment पढ़िए जिन बच्चों ने 11-12 class में इस chapter को ढंग से पढ़ा होगा उनको हसी आती होगी कि मैं इतना importance chapter को क्यों दे रहा हूँ बात समझ रहे हैं मुझे नहीं पता कि इसको क्या आता है सब बच्चे भूल चुके होते हैं इसलिए एक दो चार questions तो यह किस year के लिए है यह year ending year ending 31st December year ending 31st December 2016 है यही है न हाँ इसका मतलब है कि 11-11-16 से लेकर 31st December 16 यह क्या होगा आपका current year कोई भी item इससे पहले related होगा इसके बाद होगा तो prepared हो सकता है यह out standing हो सकता है ध्यान रखना मैंने यह बात क्यों कहीं आपको क्योंकि locker rent कह रहा है 200 for the rent 2015 मतलब साफसी बात है कि locker rent जो आपने pay किया है न उसमें 200 रुपीज क्या था out standing था पिछले साल का तभी तो इस बार pay किया है न and 50 still out standing for the current year इसका मतलब क्या हुआ है इसका मतलब हुआ कि अभी नहीं बोलना है 50 रुपीज out standing at the end है रुख जो अभी बोलना मत मुझे बोलने दो बस मुझे बोलने दो ठीक है न आप बात में पूछना 200 रुपीज मुझे पता चल गया आपको भी पता चल गया कि सर इसका relation कि से है पिछले साल से है और 50 रुपीज इस साल का है जो अभी तक पे नहीं हुआ है अभी तक पे नहीं हुआ है सारा गेम ही एडजस्टमेंट का है ठीक है न लॉकर रेंट इंक्लूद्स 200 फॉर दे यर 2015 और 50 इस स्टील रुपीज पूर दे करेंट यर देखो मैं एक बार पूरा एडजस्टमेंट समझाओ फिर जाके question स्टार्ट करो तो पूरा time लग जाए तो मायगी क्या खोल लो उसका account मैं यहां लिखता हूँ working note आप भी लेखिये मैं अभी कुछ भी नहीं बोलूँगा अगली बार से आप पूछोगे तो मैं जवाब भी नहीं दूँगा मुझे करने दीजिए उसके बाद problem बचे भी तो मुझे पूछ सकते हैं ठीक देखिय बात किस की ओर रही है लॉगर इंट की तुम्हारे start तो कर दिया है message message भी कर दिया है किया है तो message यार देखो नो तुम्हारे अब कर चुको है start में हाँ कर लेता हूँ phone बात कर लो आज class से निकलता ही हाँ कर लो कर चुको हूँ तुम्हारे यार तुम कल 6 बज़े class में भी आ सकते हैं मेरे पास आना चाहो तो ठीक है ठीक है साथ बज़े तर कर लिना working note देखिये सबसे पहला working note अब राएए क्या locker rent सबसे पहला working note क्या बनाई है locker rent बनाई ये लिखिये locker rent बनाई है मैं teacher room में पढ़ा रहा हूँ तो मुझे सवाल करने में एक घंटा भी लग सकता है क्योंकि मुझे समझाना है आपको अगर मुझे exam में करना होता तो इतने दिर तक मैं कितना बढ़ चुका होता लेकिन जो steps में लेता हूँ वो steps आपको सीखना है कि सर इस approach से करना है भूल जाए जो आपने 11-12 ने पढ़ा है आपको account बनाना है कितना confusion आपके दिमांग मारा था account बनाते ही सारा confusion दूर हो जाएगा देखिए account में क्या क्या लिखना है सबसे पहले अगर locker rent स्टार्ट किया है तो उनसे related जितने भी item से सारा डालो मैं क्या देख रहा हूँ कि outstanding locker rent आपको पहले आपने pay कितना किया ही देखो locker rent आपने received किया sorry received कितना 1000 जितना receive किया यहां क्या लिखोगे by receipts and payment account कितना भई 1000 by receipts and payment account 1000 क्यों हो सरी है यहां क्यों लिखा है receipts and payment account में two locker rent रिखा हुआ है तो यहां क्या लिखोगे by receipts and payment account यह आपका income हो गया यह debit side है यह credit side है यह आपका working note है जान लिना इस बात को उसके बाद अगर नीचे मैं सवाल पढ़ता हूँ तो क्या लिखावा है यह जो 1000 मैंने pay किया receive किया है न इस 1000 में 200 रुपीज वो है जो मुझे पिछले बार मिलना था समाई रहो ना समाई रहो पिछले बार मिलना था मुझे नहीं मिला तो मुझे बताओ अगर कोई out standing in the beginning होता है तो वो asset होता है न इन the case of income ठीक है न तो यह यहां क्या अगला आएगा out standing in the beginning कितना out standing in the beginning है 200 जो यहां मिलना था यह 200 रुपीज 1000 में इंक्लूड है यह 200 1000 में इंक्लूड है उससे फरक नहीं पड़ता है जब मैं अपना account बनाओंगा तो out standing in the beginning कहां लिखूँगा यहां लिखूँगा और जो out standing मैंने अभी तक receive नहीं किया है वो कहां लिखूँगा मै यहां पर out standing at the end कितना out standing at the end है बोलो सर 50 है out standing at the end 50 है बात समझ गए अब इसके बाद क्या locker rent से related कोई और भी items दे रखा है सवाल में देखो और भी कुछ है अगर इसके अलावा कुछ और नहीं है तो इसको यहां पर आप close कर सकते हैं क्या close करेंगा सर यह 1050 हो जाएगा यह भी क्या हो जाएगा 1050 हो जाएगा इसमें से 200 माइनस कर दीजिए तो यह क्या बचेगा 850 सर 850 कहां जाएगा तुम बताओ कहां जाएगा यह क्या लिखेंगे यहाँ पर to income and expenditure account आप कुछ भी मत पूछो आप जो 11-12 class में vertically plus minus करके करते हो न वो सही तरीका नहीं है उसमें हमें से confusion रहेगा आपको एक बर account बना लोगे कोई भी problem दूर नहीं होगा इसके बावजूद भी गर problem रहता है तो class के बात कर लेंगा अक्की बात फिर से मैं पूछता हूँ लोकर रेंट यहां पर क्या है? income है अगर income का कुछ पार्ट आपको in the beginning नहीं मिला था तो क्या कलाएगा है? outstanding in the beginning राइट और अगर आखरी तक नहीं मिला तो क्या कलाएगा? outstanding at the end अगर यह लोकर रेंट कुछ आपको advance मिल गया होता तो क्या होता? advance in the beginning और मैं sure हूँ की सवा नहीं दे रखा है? advance मिला होता है अगर यह लोकर रेंट आपका advance at the end तो क्या होता? यहां होता? advance at the end क्यों सर यहां क्यों होता? क्योंकि advance में कोई income अगर receive करोगे तो वो क्या होगा? liability होगा. advance में, अगर मैं आपका fee advance में लेता हूँ तो मेरे लिए क्या हो? liability है. तो liability की opening balance यहां होती है, liability की closing balance यहां होती है, asset की opening balance यहां, asset की closing balance यहां. अब आप कुछ होगे सर, इसको जान छोड़े हो चुका है? मैं बार बार क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि ऐसे ही adjustments आपको आएंगे और, हर सवाल में यहीं करना होगा. तो देखिए, जब आपको income expenditure में transfer करने के लिए amount मिल गया, तो जब income expenditure account बनाएंगे तो इसको क्या करेंगे, वहाँ पर transfer कर देंगे, मैं एक साथ सारा नहीं बना सकता हूँ यहां पर, लेकिन आप क्या करेंगे, एक जगा working note के लिए क्या करेंगे, जगा रख लेंगे, और दूसरे जगा income expenditure account और balance sheet का पूरा format बना द अब मेरा page न एक limit जदा उपर जाएगा नहीं है, क्योंकि जब तक मैं यहां द लिखोंगा नहीं न, तब तक यह उपर नहीं जाएगा, इसलिए मुझे working note ही पहले करने दो, आपको क्या करना है, एक page छोड़ना working note में, पीछे में, और एक page complete दो page लेना सामने, साथ साथ, एक page पर बनाना income expenditure, एक page पर balance sheet, space की कोई कमी नहीं है, पूरा space रखना है, अब आप मुझे बताओ कि सर यह कहां कहां transfer होगा, मुझे बताओ, इस सवाल में opening balance sheet बनाना पड़ेगा के नहीं पड़ेगा मुझे अभी तक नहीं पता है, लेकिन अगर opening balance sheet बनाना पड़ता तो य 100 रुपीज कहां जाता, opening balance sheet कौन सी side, asset side, यह 50 कहां जाएगा, closing balance sheet किदर, asset side, यह कहां जाएगा, सर यह कहें नहीं जाएगा, यह तुम खुद उठक ले आए हैं, यह कहां जाएगा, income and expenditure account, किस side, income side, मज़ा आ गया है, सही कहा रहा है न, income expenditure account में कोई भी adjustment आपको करने की अब पर कर चुके हैं, मान के बात को, लेकिन सर आप पूछते हैं, अगर advance in the beginning होतो तो कहां जाता, मुझे नहीं पता कहां जाता, पता हो कहां जाता, opening के liability में, advance at the end कहां जाता, closing के liability, ऐसा होता तो, आपको जब नहीं है तो फिर क्यों बोल रहे हो, अगला क्या है, सब्सक्रिप subscription का, subscription account, अब मुझे बताए कि मैंने कुछ दिर तक जो आपको चुप रखा हो, सही किया गला किया, बोल ये please, बोलो ना, सही किया ना, चुप रनाफ के लिए फाइदा बन था ना, right, अभी भी चुप रहेएगा, देखिए, subscription include 1000, ये include include की बात तो हम बाता है, बात में करेंगे, पहले, receipts and payment account में subscription कितना दिख रहा है, 20 है, तो यहां क्या लिख होगे, by, receipts and payment account, by receipts and payment account, by receipts and payment account, by receipts and payment account, कितना subscription बताईए बच्चो, 20,000, by receipts and payment account, 20,000, मान गए, बहुत अच्छी बात, उसके बाद बताईए कि receipts and payment account कि बारे में और क्या-क्या सवाल कह रहा है, देखो तो सही, subscription include 1000 for the year 2015, जो receive आपने किया है न, उसमें 1000 पिछले साल से related है, पिछले साल का amount इस साल हम कब receive कर सकते हैं, जब वो पिछले साल ना मिला हो, तो मैं क्या लिखोंगा यहां पे, outstanding in the beginning, कितना लिखोंगा बताओ, 1000, तो 1000 लिखो, outstanding in the beginning, और लिखा बाए कि 800 are outstanding for this year, अभी भी outstanding है, तो क्या करोगे, outstanding at the hand, कितना बच्चे बताओ, 800, देखोंगा, outstanding at the hand, 800, while 200 are received in advance, देखोंगा आगया न, received in advance for 2017, 17 का पैसा अभी आपने receive कर लिया है, समयरे बात को, जो आपको 17 में receive करना चाहिए था, वो आपने अभी receive कर लिया है, तो क्या कलाएगा हो, advance at the end, यहां लिखोंगे न, advance at the end, कितना advance at the end बताओ, प्लीज, 200, जब वहाँ 2017 लिखावा, तो क्या end नहीं होगा, 2017 पहले होता है, 2016 पहले होता है, 2016 में अगर 17 का मिल गया, तो क्या कलाएगा हो, advance at the end होगा न, क्योंकि 17 का पैसा मिला है अभी आपको, 2016 में मिला 2017 का, तो यह क्या कलाएगा, advance at the end, ठीक है, 2016 मिला, 2000 received in advance for 2017, यह received किस साल हुआ है, 2016 में रेसीव हुआ है, सवाल हम किस साल का पढ़ रहे है, 15 का पढ़ रहे हैं, सवाल हम 16 का कर रहे है, 16 में ही received हुआ है, ठीक है न, सवाल यह कहना चाहता कि, यह जो आपका 20,000 है न, इस 20,000 में, यह 1,000 भी plus है, और यह advance भी plus है, बात समझ गए, जादा अगर मुझे बोलने के लिए के होगे, तो आप भी confused कर जोगे, बताओ मुझे, outstanding in the beginning कितना है, 800, outstanding at, I'm sorry, outstanding in the beginning कितना है, 1000, outstanding at the end कितना है, 800, 2016 यह चल रहा है, इसमें कहीं पे भी, आपने कहीं पे भी, यहाँ, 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 कहीं पे भी, आपने 200 receive किया, जिस 200 का amount का relation किस साल से है, इस साल से, किस साल से है, 17 से relation है, तो इसका मतलब जब 16 के आखरी में हिसाब किताब करेंगे, तो इसको क्या नाम देंगे, advance at the end नाम देंगे, advance at the end, और 2017 में यह क्या हो जाएगा, advance in the beginning हो जाएगा, बात समझ गए, तो 200 हो गया, next बताइए, beginning हो जाएगा, अब बताइए क्या इसके अलावा इसमें और भी कुछ है, सब्सक्रिप्शन के बारे में पढ़ लीजिए, आपको कुछ और दिख रहा है क्या, अगर नहीं दिख रहा है तो इसको यहीं पर finalize कर दीजिए, और आपका, complete हो गया, देखिए, कितना आगया बताइए, यह कितना हो गया, 20,800, यह भी कितना होगा, 20,800, उसमें से क्या किजिए आप, 1200 मैनस किजिए, कितना हो गया, 19,600, इसको क्या बोलोगे, बताओ क्या बोलेंगे, तू, income and expenditure account balancing figure, अब मैं पोछू एक बात आपको, बताइए, outstanding in the beginning कहा जाएगा, opening balance sheet के asset side, और standing at the end कहा जाएगा, closing balance sheet asset side, reception and payment account मैंने खुदी pick up किया वहाँ से, income and expenditure कहा जाएगा, income side, advance at the end कहा जाएगा, closing balance sheet liability side, closing balance sheet liability, मैं लिग दे तो यहाँ पर, closing balance sheet liability, subscription नहीं बन गया, कितना मज़ा आया देखो, adjustment करते ही आपका सब कुछ बन जाएगा, rent, rent of 800 for the month of December, 2016 is still outstanding, outstanding, अब एक छोटा से क्या किजिए आप, account बना लिजिए, आपको जहाँ adjustment इतने कम होते हैं, वहाँ भी आप account बन बनाऊगे, तो time तो बूद खा जाएगा सवाल, तो जहाँ पर adjustment कम होते हैं, अगर आप बिना account बनाए भी उसको handle कर सकते हैं, कर लिजिए, लेकि मैं कहूंगा कि अगर आपको confusion होता है, तो account बनाई लिजिए आप, देखिए rent की बारे में क्या क्या रहा है, rent 800 for the month of December, still outstanding, rent है कुछ, इसका मतलब rent paid की बात कर रहा, rent receipt तो है नहीं यहाँ पर, rent paid है, तो rent paid in receipt receipts and payment में कितना दे रखा है, 12,000, वहाँ credit में तो यहाँ के आएगा, debit में, क्या लिखोगे यहाँ पर, two receipts and payment account, कितना लिखोगे, 12,000, और बच्चे नीचे adjustment में क्या दे रखा है, rent 800 for the month of December, 16 is still outstanding, मतलब इस साल का 800 रुपीज, rent आपने pay ही नहीं किया है, आपको pay करना था, आपने pay ही नहीं किया, तो क्या liability के sit है, liability है, और साल के आखरी में, at the end of the year है, तो liability at the end कहा लिखी आती है, यहाँ लिखते है, outstanding at the end, liability की opening balance यह होती है, liability closing balance यह होती है, ठीक है न, और rent हम ने नहीं pay किया 800, तो यहीं पर आएगा यह कितना, actually मेरे लिए rent था कितना, देखो न, मुझे rent कितना pay करना था, 12,800 रेंट पे करना था, लेकिन 12,000, 12,000 मैंने cash pay कर दिया, 800 है मारी outstanding है, दोनों मिला कितना हो गया, 12,800, अब बताए, यहाँ क्या लिखोगे आफ, 12,800, और यह, उसको debit and create के तरिके से मत समझो, liability है कि asset है समझो, ठीक है न, outstanding at the end क्या है, यह जाएगा income, बताओ, यह आपका liability, outstanding liability होती है, outstanding अगर कुछ आपको pay करना बांकी है, ठीक है न, तो liability है, liability की opening balance यहाँ होती है, liability closing balance यहाँ होती है, इस तरीके से देखना आपको, ठीक है बच्चों, यहाँ तक clear होगी बात है, तो income and expenditure में, अब एक चीब बताए मुझे, इसमें आपको सिर्फ दो items transfer करने, पता कौन-कौन सा, पता हो कौन-कौन सा, एक तो income and expenditure के debit side में जाएगा, कितना, बाराइब आट सा, और दूसरा balance sheet के liability में, closing balance sheet, liability side, कितना जाएगा, 800, आपको पता चल रहा है, धीरे धीरे सवाल बनता चला जा रहा है, कोई problem ही नहीं इस सवाल में आपको, आए, rent के बादे को next क्या है, 1 by 2 of donation, half donation मतलब क्या है, and 1 by 2 of entrance fee are to be capitalized, clear instruction है, half donation, half entrance fee को क्या करना है, capitalize करना है, मतलब capital fund में plus कर देना है, तो क्या इसको लिखने की जोरत है, कि remaining half क्या होगा, income expenditure में जाएगा, किदर जाएगा, income के site, अगर 50% capital है तो 50% क्या revenue है, of course revenue है, understood जाएगा, यह मत पूछना की सवाल ने, 50% के बारे में क्यों नहीं लिखा है, understood है, यह आप काम कर लेंगे, तो जो 50% को कहां plus करेंगे, आप balance sheet में, capital fund में, मैंने क्या कहा आपको, मेरे पास तो वो opportunity नहीं है, कि मैं सब कुछ एक साथ दिखा सकूँ, लेकिन आपके पास, अभी register में, यह क्या होता, balance sheet भी होता न, तो आप अभी क्या करते, capital fund का जगा होता, वहाँ पे already जागे क्या कर रहे होते आप, plus कर रहे होते, यह मत करना कि बाद में कर लेंगे, अभी कर दो यार, बाद में नहीं होता कुछ भी, इसमें क्या problem होता है, कि काफी सारे adjustments होता है न, तो adjustment छुटने का डर रहता है, तो आप tick mark भी करते जाएए, और साथ साथ करते जाएए, 50% को कहां प्लस कर दिए, capital fund में, 50% कहां लिख दिए, income में, देखिए, 5th point देखिए, 5th point है, opening stock of a stationary, stood 500, while at the end of the year, stock of a stationary stood 1000, अब हम कुछ भी कर लेंगे, stationary के बारे में confusion होगा ही होगा, और confusion दूर करने के लिए, मुझे क्या करना चाहिए, stationary account, stationary account में, आप ढूंड के बताईए, कि आपने कितनी payment इस बारे stationary में की है, 2500 की payment की है, तो यहाँ क्या लिखोगे, sir, to, receipts, and, payments account, कितनी payment की बताईए अच्छे, बोलो ना, 2500 की payment की, उसके बाद आप कहोगे, sir, आगे देखोगे, adjustments में क्या क्या दे रखा है, opening stock of stationary, आपको पता है, इसकी opening stock कहाँ पे होती है, नहीं पता है, तो shame on you, पता है न कहा होती है, opening stock, यहां कितना बताओ, 500, asset है, और closing stock कहाँ होती है, इधर होती है, closing stock कितनी है, closing stock है, opening stock, and closing stock हो गया, क्या stationary की बारे में, इसने कुछ और भी कह रखा है, ध्यान दीजिए सवाल में, कुछ कह रखा है क्या stationary के लिए को, नहीं कह रखा है, और क्या कह सकता है sir, मैंने पूरा format बता रखा है इसका, creators in the beginning, creators at the end, in the beginning यहां होता, at the end यहां होता, prepared in the beginning यहां होता, prepared at the end यहां होता, नहीं दिया तो अच्छी बात है, दिया होता तो मैंने मेरी तैयारी पहले से, मैंने पहले से तैयार कर रखा है उसके लिए आपको, अब आप क्या किजिए, इनको प्लस किजिए, बताए कितना होगा यह, sir यह तो वह 3000, यह भी कितना होगा, 3000, 3000 मैं से 1000 मैंनस कर दिजिए, तो stationery as an expenditure कितना जाएगा आपको, 2000, और expenditure हम कहां दिखाते हैं, बोल सकते हो, by, in command, expenditure account, यह क्या होगा, balancing figure, मज़ा आ गया, अब खोर्स मज़ा आ गया, देखो कितना बढ़ याज़ इसको ठालेजिए, मैं पूछूँ एक बार, opening stock कहां जाएगा, opening balance sheet, closing stock कहां जाएगा, closing balance sheet, income and expenditure कहां जाएगा, income and expenditure account, क्या आपने account खोल रखा है, खोल रखा तो वहाँ put करते जाएए, इस यह इसको, last में fifth adjustment कहा रहा है, assets on 1-1-2016 were this, assets आपको opening भी दे रखा है, furniture, sports material, सीधा indication इसका क्या है, कि आप क्या कर लो, opening balance sheet बना लो, सीधा indication है, अगर सवाल ने पूछा नहीं है, तो आप नहीं भी बना सकते हैं, opening balance sheet मुझे कब बनाना पड़ेगा, देखो, इसने नहीं बोला है, फिर भी opening balance sheet बनाना पड़ सकता आपको, कब, when, क्या बात है, capital fund is, not, given, जब capital fund नहीं दिया होता है, तो opening balance sheet बनाना क्या है, कम पलसरी है, बनाना ही पड़ेगा आपको, इस सवाल में capital fund दे रखा है, बहुत अच्छी बात, तो फिर पंगे मत लो आप, मत बनो opening balance sheet, ठीक है न, लेकिन इसके बावजूद भी, अगर सवाल ने कहीं कह रखा होता, कि opening balance sheet बनाना पड़ेगा, तो फिर आपको रोक नहीं सकते हैं, बनाना ही पड़ता, और सवाल ने अगर नहीं भी बोला है, तो भी बनाना पड़ेगा कब, जब capital fund missing हो, क्यों सर ऐसा क्यों, क्योंकि जब closing balance sheet बनाओगे, तो उसके लिए क्या चाहिए, जब closing balance sheet बनाओगे, तो उसके लिए क्या चाहिए, देखो नहीं यहाँ पे, यहाँ capital fund चाहिए, opening capital fund चाहिए, इसी में क्या करोगे आप, इसी में क्या करोगे सर लेस तब जाके closing निकलता है जब opening capital fund आपके पास होगा ही नहीं तो आप किसमें adjustment करोगे तो opening capital fund आपको चाहिए चाहिए आप बहुत लगी है कि इस सवाल में opening capital fund क्या कर रखा है दे रखा है, बहुत अच्छी बात तो क्या सर और कुछ adjustment बच गया है अब यहाँ पर adjustment तो complete है अब मुझे क्या करना है Receipt and payment account को देख करके income and expenditure को बनाना है और complete balance बनानी है, देखिए आपने बहुत सारे items तो अल्यड़ी कर रखे होंगे अब यहाँ क्या बनाईए आप यहाँ सस्वली के income and expenditure account मैं ऐसा करता हूँ, मैं साइड़ वैस है पूछिए डाइक्टी जा लेंगे, कैसी बात करते हैं, कुछ नहीं शो करना है कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है अगर हम को, अगर मैंने account बना ली है तो अब मुझे दुबारा से क्यों उसमें plus minus करके दिखाना है नहीं दिखाना है बात समझ गए वो plus minus वो करते हैं जो adjustment नहीं करते हैं जो मैंने adjustment कर लिया, देखो नहीं क्या कर रखा book ने, book ने सवाल के अंदर ही solution के अंदर ही adjustment कर दिया और मैंने adjustment कहां करवाया बाहर करवाया, कुछ नहीं करना है, final करना है बात समझ गए मैं यहां बनाता हूँ, देखें इनका मैंने expenditure account और यहीं पर मैं क्या बनाता हूँ balance sheet balance sheet क्या लिखोंगा as on 31st December 2016 देखें, side by side मेरे पास page है मैं कर सकता हूँ, दोनों जेका entry टेखें बच्चो income expenditure account हो गया, ऐसे क्या बनाई है आप balance sheet हूँ बाल में फस्यादिर के जाएगा। balance it ठीक है यह क्या दिखाईए आप इसको यह आपका क्या हुआ यह asset यह क्या amount यह फिर क्या liability और यह क्या amount इसमें भी आई है बना लिए तुछा सा वैसे तो line draw गड़ें बहुत टाइम ही लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं एक सवाल में कम सकम कर सकते है एक बार habit हो जाएगी ना तो फटा फट विक अप होगा ठीक है जी बनाई है अब क्या है रिसिप्स और पेमिंट अकॉंट के आप रिसिप्स साइड से स्टार्ट करो बाइलेंस एक एक दोयार सिक्स्टीन इसको छोड़ दो क्योंकि यह किसका इटम है उसकी बाद क्या दिखे रहा है डोनेशन्स के बारे में बात हो चुकी है न क्या होगा सर यहां लेखो डोनेशन्स सर डोनेशन तो 50% इंकम होगा डोनेशन क्या लेखोगे 2500 और रिमेनिग डोनेशन कहां जाएगा रिमेनिग डोनेशन कहां जाएगा क्या प्लस कर दिए डोनेशन्स कितना डोनेशन्स है 2500 एक थोड़ा समय कुछ करता हूं रुख जो चाहिए गहा चाहिए चाहिए अब यहाँ क्या लिखिए अब capital fund add क्या करो उसमें donation कितना donation यह 2500 यह plus कर दो donation का treatment हो चुका है donation के बाद लिखे next क्या है entrance fee same treatment की यहां क्या लिखिए entrance fee 50% यहां लिखिए कितना है 1750 मानते हो न और यहां क्या कर दो plus कर दो entrance fee 1750 next sir देखते हो साथ साथ आप लोग यहां plus किया income में यहां भी plus कर दिया उसके बाद sir entrance से भी बाद क्या है subscription, subscription तो कुछ देखना ही नहीं है subscription का आप मुझे बताइए क्या क्या आपके आपके पास income में कितना है आपने working note कर रखा है मुझे बताते हैं यह 19,000 और क्या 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 दे रखा आपको closing auto standing उसको छोड़ दी auto standing at the end outstanding subscription 800 है beginning का मुझे नहीं चाहिए न मुझे सिर्फ end का चाहिए outstanding rent outstanding subscription कितना है at the end पक्का मुझे खुछ से करना पड़ेगा क्या outstanding at the end outstanding at the end 800 है advance at the end 200 है ठीक सही कह रहा हूँ दोगो यहाँ आजाओ यह auto standing at the end 800 है इसमें advance भी है advance at the end न हो क्या लिखाब advance at the end न at the end liability मा आएगा advance subscription कितना amount है 200 अब मेरे पास किया है कि मैं एक साथ सारा page डिस्पले नहीं कर पा रहा हूँ न इसलिए मुझे आगे पीछे जाना पड़ रहा है advance subscription 200 है subscription की बाद तो complete हो चुकी है एक subscription गया आपका income है यहाँ पे दूसरा गया advance liability में और तीसरा auto standing asset में बताइए next क्या उसके बाद उसके बाद locker rent है locker rent income में कितना निकाला आपने locker rent कितना है income निकाल चुको है 850 है 850 के बाद अलावा क्या है locker rent में आप लोग नहीं बोलते हैं मुझे खुद पीछे जाके देखना पड़ता है locker rent 850 income है auto standing at the end कितनी है 50 है auto standing in the beginning से मुझे कोई मतलब नहीं अभी auto standing at the end locker rent नमारा income है auto standing locker rent 50 rupees asset में आएगा क्योंकि locker rent आपको receive होना है receive होने वाले जो auto standing होते हैं वो asset होते हैं locker rent के बाद हो क्या है locker rent के बाद है income from annual program कुछ बोल रखा है क्या है इसके बारे में नहीं direct income में ले जाओ इसको यहां ले ले जाओ income from कोई adjustment नहीं बचाओ annual program कितना amount है 1500 यहां ले जाओ उसके बाद sir उसके बाद है sell of furniture furniture की cost price 20,000 है और sell की आपने 15,000 में depreciation का कोई चक्कर यहां पे नहीं है क्योंकि बोलीन रखा है तो आपको loss कितने का हुआ है 5000 का loss हुआ है तो loss income expenditure में कि तर दिखाएंगे तर दिखाएंगे न क्या लिखाएंगे loss on sell of furniture sell of furniture 15,000 है और cost of furniture bracket में 20,000 है तो loss कितने का हो गया 5000 का loss कितने का हो 5000 का लेकिन एक बात और भी है furniture balance sheet में भी जाता है यह आपकी balance sheet है यहां लिखेंगे क्या आप furniture furniture की balance कितनी है देखो न opening balance दे रखा कितना 25,000 furniture की opening balance कितनी है 25,000 furniture की opening balance 25,000 है जो की closing में transfer करेंगे और यहां से क्या कर देंगे minus कर देंगे sell of furniture यहां से 20,000 minus करना यहां से 20,000 minus करना क्योंकि 20,000 cost की furniture क्या हो गई है sell हो गई है लेकिन अभी finalize मत करो आप payment side में एक बार जाके ढूंड लो कोई नया furniture purchase तो नहीं हुआ है adjustment में तो कुछ भी नहीं था सिर्फ payment side जाके ढूंडो taxes, rent, stationery, billiard, electric investment नहीं है इसका मतलब अब furniture कितना बच गया आपके पास 5,000 ही बच गया furniture सिर्फ 5,000 का बच गया इस तरह के सवारबना चारो तरफ ध्यान रखना पड़ता है ठीक है ना opening balance यह यहां किया वाँ जाता जाता asset side में next point उसके बाद क्या आपका है furniture बाद आपका capital fund कहा से आगया furniture यह question कुछ बनता है asset equals to capital plus liability होता है तो understood जो assets में amount दे रखा हो तो capital में हो गई होगा understood है ना नहीं मानते बाद को क्या है देखो मैं जब eyebrow raise करता हूँ तब raise करता हूँ जब आप थोड़ा irrelevant question पूछते है irrelevant question इसलिए है कि जब capital fund equals to क्या होता है capital plus liability आपने 11th class में basic chapter ने पढ़ा होगा नहीं पढ़ा होगा तो understood उसमें include होगा यह ठीक है ना मुझे दिया हुआ है सवाल हो तो मैं क्यों पंगाल होगा इसका बात समझ गए तो 5000 होगया furniture आपके पास उसके बाद देखिए आपका receipt side तो complete हो चुका मांते हो आए पेमेंट side payment side में सबसे पहले क्या लिखा हुआ है taxes कोई adjustment नहीं है taxes को क्या माल लीजी आप expenditure देखो ना जब कोई adjustment नहीं होता है को किसे पता है कि adjustment नहीं है पूछो कैसे पता है मैंने सारा adjustment पहले ही कर लिया मुझे नहीं पता हुआ क्या है जब मैंने सारे adjustment पहले ही कर लिया तो क्या मुझे नहीं पता हुआ कि किसमें adjustment है किसमें adjustment नहीं है इसमें adjustment नहीं है पूरा पूरा 12,000 यहां ले जाओ stationary आपको कसम आप जूट नहीं बोल सकते stationary का मैंने account बना रखा है देखिए कितना stationary income and expenditure account में transfer करना को है Taxes 1500 है Taxes 1500 है stationary account देखो यहां पे stationary account में receipts and payment account में 2000 ट्रांसफर करना है हिसाब किताब पहले ही हो चुका है और closing balance sheet में 1000 भी जाना है दोनों ध्यान रखना यहां क्या लिखा बच्चा बोलो जल्दी से stationary कितना लिखें 2000 stationary consumed ठीक है ना और उसके बाद balance sheet में क्या लिखेंगे stationary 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 आज तुम्हारे पास कितना बचा हुआ है 1000 बचा हुआ है मजा आ गया सारा हिसाब किताब पहले ही हो चुका है stationary के बाद stationary से पाले एक rent था rent के बारे में भी बात हो चुकी है rent का account मैंने बना रखा है मतों rent में कितना है 12800 मुझे यादा रहा है और 800 out standing था out standing कहा जाता है यह गया expenditure में और out standing कहा जाएगा liability में out standing rent कितना था 800 था 800 था उसके बाद बच्चो देखो next point rent हो गया stationary हो गया wages हो गया billiard table कहीं नहीं जाएगा कहां जाएगा asset में billiard table कितना बिलियर टेबल 1950 यह जाएगा asset में billiard table की बाद क्या है electrical fittings electrical fittings electrical fittings में electrical expenditure में difference होता है electrical fittings क्या होता है जो यह electrical items मैंने कुछ fit कर रख आपने या तो वह asset होता है आपका मैंने पहले इसको electrical fittings को expenditure बोल दिया मैं पुरा पढ़ा नहीं था electrical खर्चा नहीं है expenditure नहीं है electrical fittings है यह आपका asset है यहां लिखिये electrical fittings कितना बच्चे electrical fittings है 1150 इसमें depresion करना नहीं है जिन्दा मत करो उसके बाद है investments क्या है आपका asset है ना investment कितना है 12,000 investments के बाद repair of course repair कहां जाएगा expenditure में यहां जाएगा repair कितना है 800 repair के बाद annual program expense यहीं आएगा annual program expense कितना बच्चे 1100 और क्या सर match expense यहीं पर आएगा कितना match expense 3000 bank balance of course कहां जाएगा balance sheet में bank balance यह cash at bank लिख सकते थे कितना है 25,000 cash in hand कितना है बोलो ना 5000 देखरो सारा हो गया loss on sale of furniture डाला नहीं पहले डाला होगा मैंने डाल दिया देखो loss on sale of furniture तो देखो आपने adjustment पहले करने से क्या फाइला हुआ कि सारे items आप बड़े मज़े से कर लिए आराम से income and expenditure को आपनाना बहुत असान हो गया आपके लिए एक बार आप फिर से इसको go through कर लिए कुछ item तो नहीं छुट गया आपका देखे रिसिप्ट साइट में balance, donations, entrance fee, subscription, locker rent income from annual program sale of furniture, taxes, rent, stationery ways available, activities, investment, repair annual program, match expense, bank balance, cash balance locker rent, सारा हो गया कुछ बस तो नहीं गया नहीं बच गया sir अब सबसे फ़ले किसको close करेंगे हम income and expenditure account को देख लिए match कीजिए आपका कितना amount आ रहा है कितना आ रहा है 29,200 किस set ज़्यादा आ रहा है expenditure side अगर आपने पहले से plus करके रखा है तो यह बहुत मदद है हमारे लिए कितना हो जागा यह 29,000 बोलो 200 यहां भी क्या आएगा 29,200 और कितने के difference आ रहा है 3,000 रुपीज income नहीं है loss है यह क्या लिखोगे excess of expenditure over income excess of expenditure over income इसको deficit भी क्याते है deficit हो गया मैं इसको highlight कर दे रहा हूँ आपको दिखाने के लिए अदरवाइस exam में आप ऐसा नहीं करेंगे ठीक है न यह आ गया तो कैसे करेंगे sir ultimately पहले expenditures यह आपका complete income expenditure account है अब आप balance sheet के item जो भी loss आया न उसको क्या करोगे आप capital fund में से क्या करोगे minus कर दोगे deficit यहां से minus कर दोगे तो capital fund finally आपको मिल जाएगा कितना है 55,950 calculator भी लेगा है आप लोग साथ में और balance sheet में total कितना आ रहा है 56,950 इदर match कर रहा है देखो सब आड़के के match कर रहा है पक्का देख लिए न चे कर लो साथ match कर जाएगा 56,950 मैं एक बार last दिखाता हूँ यह आपकी balance sheet है यह आपका income and expenditure account है आपको दिक्कत हो तो आप pause करके वीडियो को आप लिख सकते हैं क्या कहाँ रहा है cash in hand, cash in bank, auto standing, locker rent, stationery, furniture, billiard table, electrical fittings, investment, match करेगा आप इसको pause करके भी देख सकते है ठीक है उसके बाद आप देखिए सारे adjustment करा रखा है मैंने adjustment में तो आप सीधा account बनाईए सोचिया ही मत जितना time आपको account बनाने में लगेगा न उससे ज़्यादा time आपको income and expenditure बनाते वक्त बच जाएगा finalize करते वक्त ठीक है बच्चो तो मैं आपको इस class के साथ इस class में यहीं छोड़ जाता हूँ कुछ questions आप try करेंगे इससे पहले 34, 30 and above questions आप try करेंगे 31, 30, 32 इससे questions ट्राइ करेंगे illustrations हाँ इसमें illustrations ही दिया हुआ है उसको यह try करना है ठीक है आज कर बस इतना ही अगले class ने फिर मिलेंगे God bless you all, take care, bye bye and see you